नमस्ते दोस्तों टेक्निकल किंग के अन्वोक्सिंग वीडियो में आपका स्वागत है आज के इस अन्वाक्सिंग विडियो में हम अन्वाक्सिंग करने जा रहे है डिजिटाल स्मार्ट बेकलाइट अलराम क्लोक with वेट रूप में सजा सकते हैं आप डेक्स पर रख सकते हैं तो दोस्तों ये छोटा सा सुन्दर सा दिखने वाला अलराम क्लोक हमने मगवाया होता है अमेजोन से जब इसका प्राइस था 2.99 हाला कि अभी भी इसी प्राइस के रेंज में आपको ये मिल जाएगा अमेजोन से तो चलिए आई अन्बोक्स इंग करते हैं डिजिटल स्मार्ट बेक्लाइट अलराम क्लोक विद ऑटमेटिक सेंसर डेट एंड टेंप्रेशर तो छुछ ये संदर सा दीखने वाल डिजिटल स्मार्ट बेक्लाइट अलर्राम क्लोक का बोक्स हमारे सामने है तो सबसे बहु को किसी डेमीज के लिए दोस्तों तो ना कहीं पर भी डेमेज नहीं दीख रहा है तो चलिए प्लास्टिक को भी खोल देते हैं चोटा सा टूल यूज़ कर रहा हूं दोस्तों चलिए एक साइट से कट गया है दूसरी से भी काट लेते हैं चलिए नाइप का वह सार प्रेज है जो कि बहुत काम आ रहा है चलिए तो बोक्स हमारा खुल गया है चारो सैट से ओपन कर देते हैं हम लोग इसे तो देखिए बोक्स खुलते ही दूस्तों सामने हमको दिखाई देता है अप्टीकली कंट्रोल एलीडी अल्राम क्लोग तो उसको सबसे पहले वहाँ निकल लेते बोक्स के अंदर ना कुछ नहीं है तो देखिए लोक का जो बोक्स है अमारे सामना है इसमें उपर लिखाऊ ऑप्टीकली कंट्रोल एलसीडी एलीडी डिवाइस याँ पर वेएसं बोक्स को खोल देते हैं चली एसे इसमीर अबया कटथ गया बोक्स खोल देते दोस्ते हम लोगँ प्लास्टिक बसक्रोद में हरे बेह बोक्स्ट के आल लिया निकाल लिए बोक्स भी खाली हो गया उपर पम हटाते दो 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 आइटम को मिलेगा खड़ी याने की क्लोग यहां पर उपर में देखेए नूज और लाइट बटन दोस्तो यह बटन स्नूज न और लाइट का काम करेगा दोस्तो जब हम सेल डालेंगे टाइम आपको देखना है रात को तो आपको इस बटन को दबाने से लाइट ओन ह हो जाएगा और यहां पर आलराम बजराओं को तो स्नूज का काम भी यह बटन करेगा इस क्लोग की साइज भी तो अच्छी खासी आप देख पार है टेबल यह तो बहुत ही सुन्दर सा देखेगा पीछे की सेट में दिखा देता हूं थोड़ा से क्या क्या है यहां पर फं गंड़े या तो 24 गंड़े के फॉर्मेट के हिसाब से चलाना है उसके लिए बटन है नीचे में यह लिखा हुआ है जो कि आप चेंज करेंगे देट तो उस समय में काम आएगा बीच वाल बटन मीनिट और डेट और नीचे में लगए डिग्री सेंटिग्रेट तो इसमें नीचे में और श्राइडर जो कि ओन ओफ लिखा वा नीचे में लिखा तो दोस्तों यह बटन यहीं करेगा जब रात में लाइट नहीं होगा आप अंधरे में सो रहे है तो हलका फूल का लाइट जो है वो LED स्क्रीन को देगा तो ग्लो करके रहेगा तो आपको टाइम हमें सब्सक्राइब लिखा हुआ तो लोग करने के लिए बाके के नीचे के लिए जो कि हम आगे मैं देखेंगे उसको कैसे कर सकते हैं तो दोस्तों लाइव देखने से पहले कमपणी ने मैनीवल दिया उसको पहले देख ले थे हम लोग दोस्तों तो देखें आप चाइना में बहुत हुआ है और इंग्लिश में भी लिखा हुआ है सबसे चायना वाले पैज में यहां पर नम्बर इंग किया हुआ दूस्तों बन ट्रीफॉर वन से लेके आट तक है पर नम्बर निगा हुआ जो कि स्वीचिस का है उसका क्या मतलब दूस्तों वह भी पीछे में लिखा ह हुआ है तो अभी मैं पेज को पल्टी कर देता हुँ तो यहां पर देखे कौन सा बटन क्या है वहां पर नाम भी लिखा हुआ है तो 1214 यहर ओन अप सेंसर लोग अलराम सेट डेट सेट यह सब लिखा हुआ और नीचे की साट में देखे तो फंक्शन सेटिंग यहां पर क्रेको उनलह ओगए तो यह के वह बाद कि लिखा हो है कि यहां पर नहीं करेंगे तो इस नहीं फंक्षन जो मैं बात करें दोस्तों अंदेरे में लाइट जलता है तो वह फंक्षन यहां पर कैसे उसकर सकते हैं मैं इंटरनेस इन स्टोरिज का भी यहां पर लिखा हो दोस्तों कि क्लोग जब यूज नहीं करेंगे तो आपको कैसा बैटरी लगा के नहीं लगा के रखना है कि इस कंडिस्टम में रकना है वो भी यहां पर लिखा हुआ है तो लिखा हो गया है तो चलिए बेह नो है भर दोस्तों तो यहां पर बैटरीश कवर को हम थोच्श से हटा देते हैं तो यहां प्यानी होutta तो चलिए अभी हमारा क्लोग हमारे सामने है दोस्तों इसको में जूम कर देखे यहां पर लिखा हुआ है यानि कि AAA बेटरी 1.5 volt का यहां पे आपको लगाना है तो बेटरी अभी हमारे सामने है बेटरी हम लगा देंगे दोस्तों तो चलिए बैटरी आ गया है दोस्तों डूरासल का तीन बैटरी मेरे पास यहां पर सामने आप दे पर है त्रीपल ए केटेगरी का या तो त्रीपल टाइप का है और 1.5 वोल्ट का है तो चल गया है अब यहां को बैटरी को इंस्ट्रोल करते हैं दोस्तों कि चलिए उद्धर सैट में क्ल Infinite दोबसा नहीं रहता तो सबसे चाले नीच वरी लाइन में लगाते हैं बैटरी लगा घ्रीपिशा बैटरी में लग्या और यह थी स्टाविटिटी कंडिशन में लकी दोस्तों उसको उउठार का नहीं होगा बैक कवर यहान तो बैटरी कवर लगा देते हैं चलिए तो देख पार यहां पर अभी ट्वेल जीरो जीरो एम यहां पर सुबा के जो रात के बारा बजते हैं यहां पर टाइमिंग है छे बजे का आलाराम इसने शेट करके रखा और देखें लाइट करने से यहां लाइट चालोगे नीचे में टाइमर लगा अब देखें आलराम ओफ है तो यहां पर आपको कुछ दिखाई नहीं देगा जिसालरम का सिम्बोल होता है तो अभी मैं पीच्छे की सेट में करके आलराम को ओन कर देता हुँ दोस्तों देखें में स्लाइटर को उपर की और करना है आपको यह देखें आलराम ओन हो गया यहां पर जेट जेट जो लिखा हुआ है वो यहां पर सिम्बल आ जाता है देखें आप नीचे करेंगे तो आलराम ओफ हो गया यहां पर हट गया है सिम्बल ठीक है सेम यहां पर अभी जो यह 12 और 24 है तो देखें 0.01 यानि कि रात के बारा बचे तो आपको एम पीम नहीं क बिखेंट करने तो वह बटन सिंगल प्रेस करने से आपको ओर मैट चेंज कर सकते हैं जलिया ग्री में टीच कि यहां पर नीचे में है जो की कुछ काम का नहीं है फिलाल के लिए तोшके बातो आभ िसमें कुछ इंपक्त नहीं दीखेंगा जैसे माँ फिर कर दिया हूँ को को क्यूंकि name यहां पर light है इसलिए यहां पर sensor sense करके light नहीं जला रहा है तो कोई फ़र्क ने पड़ेंगा आप ही right slide में देखेंगे तो 4 function है तो चारू functionlima एक एकपर देखेंगे दोस्तों तो चार थे था आपको थोड़ा सा आराम से करना है स्लाइट वर्न नुबर में अब फास्ट लिए करेंगे तो डाइरेक फॉर्थ वाले में चले जाएंगे जो कि यह टाइम सेटिंग ठीक है तो चले टाइम सेटिंग की पहले कर ले तो दोस्तों तो आवर एंड मिनिट जहां पर लिखा हुआ है देखिए उसी यह तो अभी मन देखिए और देट दोनों आगे बढ़ता है तो सबसे पहले मन्त को सेट कर लेते हैं मन्त हम कर लेते हैं सेवंध याने की जुलाई तो जुलाई हो गया और डेट जो है अब इसको चेंज करके हम करते हैं नाइंटीन एट नाइन ट्वैल फॉर्टिन सिक्स हो गया तो डेट टाइम जो भी हमने डाला तो यहां पर फिक्स हो जाएगा तो अभी फिलाल के लिए एक बचकर पांच मेंट हुआ है देखें बेक लाइट भी हमने यहां से उपर से चालू कर सकते दोस्तों बटन लाइट बटन कभी भी दबाएंगे तो दोस्क्रीन पर स्टाइड जो हो जाएगा तो अभी फीचर बचले दुस्त अल्राम सेट करने का तो मैं आलराम भी सेट करके आपको दिखा देता हूं तो चलिए अभी अभी आलराम सेट करेंगे दोस्तों लोग एक बचकर शे बचा बचा तो हम अलराम लगाएंगे एक बचकर साथ आपर चैंसे हम लोग क्या करेंगे लाघन को सेट करेंगे शुज जिister कर देता हो मैं तो थे अपनेर क desires हमको क्या करेंगा हम करेंगा या लोक तिके लोख रोग हो गया बस और कुछ नहीं कर को अल्राम को अन कर देना वह जरूर करिये गा दूस्तों आल्राम निकरेंगे तो आल्राम नहीं बजेगा नहीं बजेगा यह सबसके आवाज आप सुन पायरे दोस्तों अभी सिंगल टॉन मैं बज रहा है और यह टोन चेज होती रहेगी अभी देख पर संगल टॉन है करता जाएगा और इसका intensity है वो भी थोड़ा सा तेज होता जाएगा अभी आप सुन पा रहे हैं देखिए अभी त्रीपल हो गया है टॉन और एक बार श्नूज बटन दबाने से हो गया श्नूज और लाइट यहां पर जल गया दोस्तों तो दोस्तों अभी बात करते हैं इस अभन पलोक की rate का तो दोस्तों ऑप्रेशन इसका बहुत ही इजी है तो easy to use के लिए हम इसको देंगे 10 out of 10 वेट की बात करदें तो वेट बहुत ही हलका है दोस्तों तो उसके लिए हम इसको देंगे 10 out of 10 डिजैन की बात करेब तो सुन्दर सा इनधाक का डिजैन हे दोस्तो तो उसकी लिए भी हम इसको देंगे 10-10 कलर के बात करेब दोस्तो में प्राइस थो द्तो मुझे ज्यादा लग रहा है अर आंड 200 ऐस्पास होगा है अब प्राइस सक्टार अग्दम कयो बैस था energy value for money के लिए हम इसको देंगे 8 out of 10 overall rating की बात करें दूस्तों तो 9 out of 10 इसका overall rating है तो आज की वीडियो में दूस्तों यही था अगर इस वीडियो आपको अच्छा लगए तो इसको like कर दिए कुछ आपकर doubt या कुछ suggestion ने तो comment box में जरूर बताइए तो आज की वीडियो में ही था ऐसे मज़ेदार और वीडियो देखने के लिए मेरी चैनल टेक्निकल किंग को सब्सक्राइब कीजिए धन्यवाद जैहिन